नमस्कार, आप देख रहे हैं aajtak, आपके साथ मैं हूं अंजना ओम कश्यप। Kejriwal कुर्सी और कुर्बानी, जी हां, अगर आप भी उन लोगों में शामिल है जो बिना सीरियल देखे सो नहीं पाते, नींद नहीं आती, तो ये एक अलग ही राजनीतिक सीरियल यानी soap opera रोज चल रहा है। ट्विस्ट जरूर रोज नया आ जाता है, लेकिन बात आगे बढ़ती हुई दिखाई नहीं देती है और इसीलिए हम कह रहे हैं सास बहू साजिश एक तरफ, Kejriwal कुर्सी और कुर्बानी दूसरी तरफ। क्या arvind kejriwal की सरकार की उम्र वाकई दिल्ली जन लोकपाल बिल के मुकद्दर पर तय कर होगा, या फिर उनकी सत्ता की सांस इस विधेयक की हार के साथ टूट जाएगी? कांग्रेस और बीजेपी दोनों ने आम आदमी पार्टी की सरकार को संविधान के कटघरे में खड़ा कर दिया है। अब ये फैसला Kejriwal की मुट्ठी में है कि उनकी राजनीति इस कटघरे में दम तोड़ देगी या फिर नया जीवन हासिल कर लेंगे वो।
हमारी सरकार ने संविधान को अपहोल्ड करने की और दिल्ली के लोगों को भ्रष्टाचार से मुक्ति दिलाने की कसम खाई है और उसके लिए हमें जो भी कुर्बानी देनी पड़ेगी हम कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं।
तो क्या मजबूरी में दिन काट रहे हैं arvind kejriwal? यह एक तयशुदा राजनीतिक नाटक के अंतिम दृश्य की प्रस्तावना है, क्योंकि वैसे भी अल्पमत की सल्तनत के ईश्वर बने हुए थे अरविंद, लेकिन वो एवमस्तु कहने की बजाय अलविदा कहने का अवसर खोज रहे हैं।
100 बार मुख्यमंत्री की कुर्सी कुर्बान, देश में स्वराज स्थापित करने के लिए 1000 मुख्यमंत्री की कुर्सी कुर्बान। मैं यहाँ मुख्यमंत्री बनने के लिए थोड़ी आया हूँ।
बनने नहीं आए थे, लेकिन बने, और अब जब इस बनावट की बुनियाद हिल रही है तो बिगड़ गए, जैसे जाने वाले को जाने का बहाना चाहिए। रामवीर शौकीन तो हैं ही निर्दलीय, कभी भी आ सकते हैं, कभी भी जा सकते हैं। वैसे भी जितने आ रहे हैं उससे ज्यादा जा रहे हैं। विनोद कुमार बिन्नी का तो पता ही नहीं चल रहा है कि वो आ रहे हैं या जा रहे हैं, वो हैं भी और नहीं भी।
ये सिर्फ और सिर्फ ड्रामा है। ये लोग अपनी वास्तविकता जो उन्होंने दिल्ली की जनता के सामने प्रॉमिस की उनको पूरा करने में सक्षम नहीं है, इसलिए दिल्ली की जनता को गुमराह करना चाहते हैं, ध्यान भटकाना चाहते हैं। अगर इनकी नीयत इतनी साफ है तो ये पहले कायदे कानून के हिसाब से, संविधान के हिसाब से चीजें लाए। किसने मना किया? कांग्रेस आपके साथ है, बीजेपी आपके साथ है, हम आपके साथ हैं।
कांग्रेस को तो समझ में नहीं आ रहा है कि वो विपक्ष में है कि सत्ता के साथ है। 84 के कत्लेआम की एसआईटी जांच पर हड़कंप मचा हुआ है। बीजेपी बात बात पर इस्तीफा मांग रही है। अब जन लोकपाल पर Kejriwal ने जिद पकड़ ली है तो कांग्रेस कुनमुना उठी है।
दिल्ली के मुख्यमंत्री बने हैं और जो निमंत्रण उपराज्यपाल साहब ने दिया था उसे उन्होंने स्वीकार करा है। किसी भी इशू पे बार बार ये कहना मैं छोड़ दूंगा, मैं भाग जाऊंगा, मैं इस्तीफा दे दूंगा, ये सही नहीं है। काम करने का मौका मिला, हम समर्थन दे रहे हैं, उनको काम करना चाहिए।
अब संविधान की व्याख्या, अल्पमत सरकार की मजबूरियां और Kejriwal की जिद के बीच सरकार की उम्र रोज छोटी होती जा रही है, क्योंकि सत्ता के सनम की लंबी उम्र के लिए करवा चौथ करने वाले कह रहे हैं कि जिस रिश्ते में अपने होने का अस्तित्व ही खो जाए उसे बचाकर भी क्या करना। Aaj Tak ब्यूरो।
और यही वो सवाल है जो आज हम पूछेंगे अपने मेहमानों से, कुर्सी और कुर्बानी के बीच ये दिल्ली का क्या होगा। सीधे रुख करते हैं, शोभा ओझा जी कांग्रेस पार्टी की तरफ से जुड़ गई हैं हमारे साथ, कैप्टन अभिमन्यु भारतीय जनता पार्टी का पक्ष रखेंगे, केटीएस तुलसी साहब वरिष्ठ वकील कुछ ही देर में हमारे साथ जुड़ जाएंगे और हमारे साथ आशुतोष आम आदमी पार्टी की तरफ से जुड़ जाएंगे। लेकिन सबसे पहले रुख शोभा जी मैं आपका करना चाहती हूं और सवाल बहुत सीधा पूछना चाहती हूं आपसे कि कांग्रेस पार्टी अभी तक ये समझ भी पाई है कि दिल्ली में आप किधर हैं, सत्ता के साथ हैं या फिर दूसरी तरफ? क्योंकि आप सिर्फ विरोध करने के लिए, सिर्फ टकराव की स्थिति पैदा करने के लिए हर कदम उठाते हैं, ये संदेश साफ जा रहा है। अगर शीला दीक्षित 13 विधेयकों को आगे ले जा सकती हैं बिना होम मिनिस्ट्री में दिए, तो फिर आम आदमी पार्टी क्यों नहीं?
देखिए अंजलि जी, जो आप कह रही हैं, कांग्रेस ने सपोर्ट Kejriwal जी की सरकार को सरकार चलाने के लिए दिया था, संविधान के साथ खिलवाड़ करने के लिए नहीं दिया था। और जो कि आप ये कह रही हैं कि शीला दीक्षित जी ने कुछ बिल पास किए थे, तो आप ये बहुत समझना, साफ तौर पे समझना पड़ेगा कि Delhi NCT act of Delhi के दायरे में काम करती है, ये एक यूनियन टेरिटरी है। तो इसमें साफ तौर पे ये नियम है कि कहाँ कौन से विषयों में सरकार खुद अपने फैसले कर सकती है और किन विषयों में सरकार को केंद्र सरकार के पास जाना पड़ेगा, उनसे उनको कॉन्फिडेंस में लेके वो बिल पास करने पड़ेंगे।
हाँ,
साफ तौर पे लिखे हुए हैं। संविधान बहुत क्लियरली ये कहता है कि किन विषयों पे खुद असेंबली अपने बिल पास कर सकती है, लॉ बना सकती है, और कुछ ऐसे विषय हैं जिन पे केंद्र सरकार से उनको अप्रूवल की जरूरत है।
ठीक है, ठीक है, मतलब आप मान रही हैं, आप ये कहना चाह रही हैं, ठीक है शोभा जी, आप ये कह रही हैं कि जन लोकपाल बिल जैसे मुद्दे पर इनको केंद्र यानी होम मिनिस्टर को पहले भेजना चाहिए था। आशुतोष जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। आशुतोष जी, ये जो 13 विधेयकों की पूरी लिस्ट है जिसमें शीला दीक्षित ने कदम आगे बढ़ाया था और जिसका हवाला बार बार दिया जा रहा है कि गृह मंत्रालय को पहले क्यों नहीं, उसकी उन्होंने अनदेखी की थी। लेकिन शोभा जी का कहना है कि जिस मुद्दे पर आप ये बिल लेकर आ रहे हैं, जन लोकपाल बिल के लिए ये अनिवार्य है, किंतु परंतु के बीच ये जो फैमिली ड्रामा की तरह soap opera हर दिन बढ़ रहा है आगे, ये आज कहां पहुंचा है आम आदमी पार्टी की तरफ से?
देखिए, हम तो समझते नहीं कि इसको आप फैमिली soap opera drama कह रही हैं। मुझे लगता है ये बड़ा गंभीर मसला है और उसको उसी गंभीरता के साथ लेना चाहिए। ये सवाल कई है इस पूरे मसले पर। 2002 का बिल जो है 2002 जो होम मिनिस्ट्री का ऑर्डर था, क्या वो संवैधानिक है या संवैधानिक नहीं है? मुझे लगता है कि उस वक्त अटॉर्नी जनरल थे सोली सोराबजी, जो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के अटॉर्नी जनरल थे, यानी उनके सबसे बड़े लॉ ऑफिसर, उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि दरअसल ये अपने आप में अनकॉन्स्टिट्यूशनल, असंवैधानिक है। और ध्यान रखना होगा 2002 में उस वक्त जो होम मिनिस्टर थे वो खुद लालकृष्ण आडवाणी थे।
आडवाणी जी,
तो कई सवाल इसमें खड़े होते हैं। पहला सवाल यह है जो सोली सोराबजी ने खुद कहा है कि भाई ये जो होम मिनिस्ट्री का ऑर्डर है ये दिल्ली सरकार और दिल्ली असेंबली को केंद्र सरकार का एक विभाग बनाया गया है। तो मैं लालकृष्ण आडवाणी साहब से पूछना चाहता हूं कि जो खुद कहते हैं कि मजबूत राज्य होने चाहिए, फेडरलिज्म स्ट्रांग होने चाहिए, वो इस बात, वो उनकी पार्टी ये कहती है कि भाई पूर्ण राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, ऐसे में उनके रहते हुए उनके दफ्तर से यह ऑर्डर 2002 में कैसे पास हो गया, जो उनके अपने उस वक्त के अटॉर्नी जनरल सोली सोराबजी कह रहे हैं कि दरअसल दिल्ली राज्य दिल्ली असेंबली को केंद्र की होम मिनिस्ट्री का एक विभाग बना दिया गया। यानी आप दार्शनिक स्तर पर तो यह कहते हैं कि राज्य मजबूत होने चाहिए और षड्यंत्र के तौर पर आप जो है दिल्ली राज्य को जो है वो केंद्र सरकार के होम मिनिस्ट्री का आप एक विभाग बना देते हैं। ये बात मुझे समझ में नहीं आती।
जी बिल्कुल।
मुझे लगता है लालकृष्ण आडवाणी को इस पूरे मसले पर खुलकर जवाब देना चाहिए, बीजेपी को इस सवाल का जवाब देना चाहिए, आखिर उन्होंने ऐसा षड्यंत्र क्यों किया गया और क्या वाकई में वो स्ट्रांग राज्य की जो वकालत करते हैं क्या उसमें यकीन भी करते हैं या उनका पूरा ख्याल एक डिक्टेटोरियल रिजीम बनाने की है।
इसी से एक सवाल, क्या कैप्टन अभिमन्यु जवाब दीजिए, क्योंकि ये सवाल लाजमी है। जिस तरह से 2002 में एक आदेश के जरिए ये बीजेपी की तरफ से, बीजेपी की सरकार की तरफ से किया गया, और अब यूपीए या कांग्रेस की सरकार कुछ भी कर दे तो बात बात पर आप फेडरल स्ट्रक्चर की दुहाई देते हैं। इस मुद्दे पर कहां खड़े हैं आप?
अंजना जी, मैं पहले तो आपको बधाई दे दूं, बहुत अच्छा शीर्षक आज आपने इसको जिस soap opera का दिया है, Kejriwal कुर्सी और कुर्बानी, और उसी के संदर्भ में चर्चा करते हुए आशुतोष जी ने जो प्रश्न किया है मैं उसका उत्तर जरूर दूंगा। भारतीय जनता पार्टी इस देश की व्यवस्था को संघीय ढांचे के आधार पर चलाने की जो संविधान की भावना है उसकी पक्षधर रही है और 12 साल से यह कानून जो है आज तक देश में चल रहा है। दिल्ली की सरकार हो, दिल्ली की विधानसभा हो, वह भारत के संविधान और संसद के द्वारा बनाए गए कानून के अंतर्गत ही चलने वाली है, लेकिन जो उसके आचरण के अंदर जो आवश्यक गंभीरता होनी चाहिए वह गंभीरता का अभाव पिछले 2 महीने में पूरे देश ने देखा है कि कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी मिलकर के भारतीय जनता पार्टी जो सबसे बड़ा दल बनकर के उभरा उसको रोक करके मिलकर सरकार बना रहे हैं, लेकिन दिल्ली की जनता को सरकार दे नहीं रहे हैं, प्रशासन दे नहीं रहे हैं, सरकार से भागते हुए ज्यादा दिखाई दे रहे हैं।
हाँ हाँ, आ रही हूं आशुतोष जी।
दिल्ली की जनता को जो वायदे किए थे उसको पूरा करने की बजाय रोज नई नई सनसनी, नया नया ड्रामा, नया soap opera, ताकि देश की जनता का
जवाब सुनिए, जवाब सुनिए।
कैप्टन
ध्यान
हाँ
अभिमन्यु जी, मैंने जो
कांग्रेस के कुशासन
आशुतोष जी,
सवाल पूछा, उस सवाल का जवाब दे तो ज्यादा बेहतर होगा।
महंगाई और भ्रष्टाचार से हटाया जा सके और जो बड़े मुद्दे हैं देश के, जो 125 करोड़ लोगों को प्रभावित करने वाले मुद्दे हैं, उससे ध्यान हटा करके किसी प्रकार से लोकसभा के चुनाव तक ये ड्रामा चलाया जाए, लोगों को भ्रमित किया जाए।
अरे अभिमन्यु जी कहीं तो पूर्ण विराम लगाइए, एक सेकंड एक सेकंड।
और
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, आपने सब कुछ कह दिया, मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया।
कैप्टन अभिमन्यु जी, मेरा सवाल
हाँ
जो मैंने आपसे पूछा था, 2002 में आपके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर लाल कृष्ण आडवाणी थे, जो मजबूत राज्यों की वकालत करते हैं, उन्हीं उसी समय का अटॉर्नी जनरल थे सोली सराब जी।
जी,
उन्होंने कहा है कि भाई ये जो आदेश आया, उस आदेश के तहत दिल्ली सरकार को केंद्र की होम मिनिस्ट्री का एक विभाग बना दिया गया, जो मजबूत राज्य की वकालत करते हैं लालकृष्ण आडवाणी। उन्होंने ऐसा क्यों किया? क्या वो मजबूत राज्य की बात पर यकीन रखते हैं या वो सब दिखावा है?
दोबारा कोशिश करेंगे आशुतोष जी इसका जवाब लेने की, दोबारा कोशिश करेंगे आशुतोष जी, लेकिन आप भी जानते हैं गोलमोल
इस सवाल का जवाब दीजिए, आप बाकी मसले का जवाब मत दीजिए।
ये देश के संविधान।
जवाब ही कैप्टन अभिमन्यु दे पाएंगे इसका, क्योंकि जिन परिस्थितियों में बीजेपी की सरकार में यह किया गया था और उसके बाद जब कांग्रेस की सरकार आ गई तब बात बात पर फेडरल स्ट्रक्चर की दुहाई। आज क्या नया हुआ? बहुत ज्यादा नहीं, एलजी से मुलाकात हुई है arvind kejriwal की। एलजी साहब ने यह कहा है कि जो प्रक्रिया अपनाई गई वो सही नहीं है, मेरे पास तक बिल की कॉपी नहीं भेजी गई। सीधे रुख करते हैं सभी खास मेहमानों का। केटीएस तुलसी साहब भी हमारे साथ इस बहस में जुड़ गए हैं। तुलसी साहब आपके पास भी आऊंगी, लेकिन उससे पहले आशुतोष जी एक बार मैं आपके पास आना चाहती हूँ। रणनीति क्या है, अगर साफ साफ शब्दों में आप हमारे दर्शकों को भी बता दें, क्योंकि जो अभी तक समझ में आ रहा है arvind kejriwal चाह रहे हैं कि वो इसे विधानसभा में लाएं, उस पर बहस हो, अड़चन अगर पैदा होगी पास होने में तो इस्तीफा दे देंगे, यही होगा। और तारीख कब?
देखिए, जो भी सरकार का फैसला होगा ये तो सरकार जवाब देगी और साथ ही साथ arvind kejriwal जो मुख्यमंत्री हैं उनके कैबिनेट के लोग वो इस सवाल का जवाब देंगे कि एलजी के इस रुख के बाद सरकार क्या फैसला लेती है और किस तरीके से इस पूरे मसले पर आगे बढ़ती है। पार्टी को इस पूरे मसले पर मुझे नहीं लगता है कि उसे इस पूरे मसले पर कोई जवाब देना चाहिए, इस पर सरकार का जवाब होना चाहिए। लेकिन एक बात स्पष्ट है, पार्टी पूरी तरीके से arvind kejriwal के साथ है। arvind kejriwal जो भी कदम उठाएंगे हम उसमें पूरी तरीके से पूरी मजबूती के साथ उनका साथ देंगे। और ये जो पूरी लड़ाई है, ये लड़ाई दरअसल आज की नहीं, जन लोकपाल की लड़ाई है। 5 जुलाई 2011 से शुरू हुई थी, जब पहली बार जंतर मंतर पर अन्ना हजारे उनके साथ लोग बैठे थे और जन लोकपाल बिल के बारे में बातचीत हुई थी। तब से हमारी लड़ाई चली। ये हमारा बुनियाद है, ये हमारा जो तत्व है, हमारा जो सत्व है, ये उस सत्य को प्रेरित
जी जी जी।
आशुतोष जी, क्या संविधान का हनन करेंगे आप?
करता। उस पर किसी तरीके की कमजोरी बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
संविधान की धज्जियां उड़ाएंगे?
शोभा जी आपसे सवाल पूछ रही हैं।
नहीं, मैं आप शोभा जी मुझसे सवाल पूछ रही, मैं सोली सराब जी, एक मिनट,
क्या संविधान की धज्जियां ऐसे ही प्रदेश उठाते रहेंगे तो इस देश में कौन सा संविधान चलेगा? एलजी को आप कांग्रेस का एजेंट बताएंगे, संविधान की धज्जियां उड़ाएंगे, 144 में मुख्यमंत्री जाके आंदोलन करेंगे, तो आखिर किस तरह की सरकार हम चलाएंगे?
शोभा जी आपने सवाल किया, मैं इसका जवाब दे दूं, आप मुझे 30 आप अब मैं जवाब दे दूं अगर आपकी इजाजत हो शोभा जी। दरअसल इस पूरे मसले पर मेरे दो जवाब हैं, अगर आप बेहतरीन ईमानदारी से सुन लें, थोड़ा थोड़ा संयम के साथ, तो मुझे भी अच्छा लगेगा और आपको भी अच्छा लगेगा।
बिल्कुल
सोली सोराबजी के ओपिनियन मैं पढ़ देता हूं। सोली सोराबजी के ओपिनियन यह है, the rule 55(1) of the transaction of the business rule 2002 which says that no bill can be introduced in Delhi Assembly without the prior consent of the central government suffers from serious legal infirmities and is unconstitutional. Soli Sorabjee इस देश के सबसे बड़े संवैधानिक
ठीक है,
नहीं, पर अभी तो नियम है ना, वो नियम वो अभी तो लॉ है ना
विशेषज्ञों में से एक है। दूसरी बात, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट
एक बार
आशुतोष जी।
मेरी बात सुन लीजिए, एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए, एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए एक मिनट।
केटीएस तुलसी साहब के पास चले आशुतोष जी।
और जहां तक संवैधानिक का उल्लंघन का सवाल है तो कांग्रेस से हमें नहीं सीखना जिसने इस देश के अंदर इमरजेंसी लागू की है और जिसने आंख झपकते ही न जाने कितने राज्य सरकारों को बर्खास्त करने का काम किया है, लोकतंत्र को अपने पैरों तले कुचलने का काम किया।
ठीक है, जल्दी से
हमें कांग्रेस से सीखने की जरूरत नहीं कि संविधान का उल्लंघन क्या होता है, संविधान क्या होता है।
संविधान की धज्जियां कांग्रेस ने कभी भी नहीं उड़ाई है।
जरा शोभा जी क्या इस सवाल का जवाब देंगी
आशुतोष जी, आप गलत कह रहे हैं।
आम
कि क्या कांग्रेस को इस
जिस
आदमी पार्टी की
बात का अंदाजा
तरह से एलजी पे आप उंगली
समस्या ये है,
था जब इमरजेंसी इस देश के अंदर लागू हुई?
उठा रहे हैं, आप तो सभी को प्रॉब्लम आपके साथ ये है कि आप
क्या उन्हें इस बात को अंदाजा था कि क्या इस देश के अंदर इमरजेंसी
एक एक करके।
अपने आप से को सबसे बड़ा रखवाला कहते हैं, साफ सुथरी राजनीति की बात करते हैं और संविधान की धज्जियों पे धज्जियां उड़ाते जा रहे हैं।
किसने लागू की, संविधान का उल्लंघन किसने किया, आर्टिकल 42 अमेंडमेंट क्या था? क्या उन्हें इस बात का अंदाजा है? क्या उन्हें इस बात का अंदाजा है कि जब एनटी रामाराव की सरकार
अच्छा हुआ शोभा जी
आप किसी को नहीं
को मिसेस गांधी ने
आपने खुद ही कह दिया कि
सुनना चाहते, आप प्रेसिडेंट
बर्खास्त किया था?
आप अपने आप को महान कहते हैं।
ऑफ इंडिया को नहीं
क्या उन्हें इस बात का
ठीक है, एक
मानते, आप एलजी को
अंदाजा है क्या?
सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
नहीं मानते, आप कोई कानून को नहीं मानना चाहते, आप अपने कानून खुद बनाना चाहते हैं, इस देश के कानून को परे रखकर।
इसलिए हमें कांग्रेस से ये सीखने की जरूरत नहीं शोभा जी, बड़े इज्जत के साथ कहना चाहता हूं
केटीएस तुलसी साहब, ये सच
शोभा जी,
आशुतोष जी, पूरा
है, इस बात में सच्चाई है
हमें कांग्रेस से सीखने की
हिंदुस्तान देख रहा है किस तरह से
कि कोई
जरूरत नहीं है।
आप
ये मैं पूरी
भी पार्टी
अपने कानून बनाने में
विनम्रता के साथ कहना
संविधान की दुहाई, तुलसी साहब
लगे हुए हैं।
चाहता हूं कि
और
एक सेकंड,
संवैधानिकता क्या है।
आज अगर आप पार्टी की लोकप्रियता लगातार घट रही है तो इसी वजह से घट रही है।
एक सेकंड, आशुतोष जी, शोभा जी,
आपके खुद के फाउंडर मेंबर्स आपको छोड़ के भाग रहे हैं, चाहे वो मधु भादुरी जी हो, मलिका जी हो, बिन्नी जी हो, कोई भी हो।
अरे शोभा जी आप कब जाएंगी ये बताइए ना। अरे शोभा जी, सारी दुनिया छोड़ रही है, आप चिपकी हुई, आपकी पार्टी चिपकी हुई है, परेशानी तो ये है। एक सेकंड आपके पास आऊंगी मैम, थोड़ा सा धीरज रखिए।
नहीं, हम तो उनको समर्थन दे रहे हैं काम करने के लिए, संविधान के साथ खिलवाड़ करने के लिए नहीं।
हाँ ठीक है, उनके लिए यही काम है, अरे उनके लिए यही काम है मैडम, आप बने रहिए, बने रहिए। एक बार केटीएस तुलसी साहब के पास चलते। केटीएस तुलसी साहब, इस बात में सच्चाई है कि संविधान की दुहाई देने का हक शायद किसी पार्टी को नहीं है, क्योंकि वक्त वक्त पर संविधान को अलग अलग पार्टियों ने किस तरह से कुचला है इसका भी प्रमाण है इस देश में।
यही वादा किया था जनता से दिल्ली की।
सवाल बहुत सीधा है, जो बात आम आदमी पार्टी कह रही है, जो सोली सोराबजी की बात को वो बार बार कह रहे हैं, और सोली सोराबजी का क्या कद है उसको भी हम जानते हैं, उसके मद्देनजर, कानून के मद्देनजर, संविधान के मद्देनजर, क्या ये जो तरीका अपना रही है आम आदमी पार्टी, जस्टिफाई कर सकते हैं उसे? तुलसी साहब।
ये मेरे विचार में तो बिल्कुल जस्टिफाई नहीं है, क्योंकि मान लीजिए कि सोली सोराबजी की ओपिनियन सही है अगर सही भी है तो सोली सोराबजी तो अपने आप इसको गैर संवैधानिक नहीं करार दे सकते, यह अधिकार तो सिर्फ अदालत का है। सोली सोराबजी इनके वकील ज़रूर बन सकते हैं और पिटीशन फाइल कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में कि ये संविधान के विरुद्ध है, इसलिए इसको रद्द किया जाए। मगर ये कहना कि क्योंकि सोली सोराबजी ने कह दिया है तो ये गैर संवैधानिक हो गया, ये सरासर गलत इनका बयान है। मैं कहता हूं कि जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है इसके दो असूल होते हैं।
जी।
पहला असूल होता है डिबेट का, आप आपस में बहस हो और ये किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है।
हाँ,
दूसरा असूल जो डेमोक्रेसी का होता है वो होता है कॉम्प्रोमाइज़। ये गवर्नमेंट पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी कॉम्प्रोमाइजेज से चलती है, मगर ये हर बात में या धरना देंगे या धमकी देंगे कि मैं रिजाइन कर दूंगा, ऐसे तो सरकार चल नहीं सकती है।
ठीक है, ठीक है। केटी साहब, जो आप कह रहे हैं यहीं से चर्चा को आगे लिए चलेंगे, लेकिन कॉम्प्रोमाइज करते करते ही शायद हमारी परिस्थितियां 6 दशकों में यहां पहुंची हैं और इसीलिए शायद आज लकीर को बदलने के लिए एक कदम उठाया जा रहा है।
कुछ थोड़ा संयम होना चाहिए और।
इसी पर हम चर्चा कर रहे हैं, लौटेंगे। लेकिन आशुतोष जी, बहुत वाजिब सवाल उन्होंने पूछा है, सोली सराबजी की राय काफी नहीं है संविधान या किसी नियम को पलटने के लिए, उसके लिए बाकायदा कोर्ट है, वहां क्यों नहीं जाते? देखते रहिए aajtak.